हेलो फ्रेंड, बेलकम टू सुभम क्लासेस, हम पढ़ रहे हैं क्लास 10 साइंस आज हम इस साइंस में नया अध्याय सुरू करने जा रहे हैं अध्याय 13, ठीक है, इसके पहले बारवी अध्याय में हमने पढ़ा था कि बिद्धारा के तापिय परभाव क्या हैं और बिद्ध सक्ति क्या होती हैं तो ये सारी चीजें इसके पहले अध्याय में हम जान जोके हैं ठीक है, और अध्याय 13 है बिद्धारा के चुम्बकिय परभाव क्या हैं ठीक है, तो इसमें हम ये पढ़ेंगे तो जो बिद्दुधारा है ठीक है ये कैसे अपना चुम्बकिये प्रवाव परदर्सित करता है वो हम जाना स्टार्ट करते हैं इसके पहले आपको ये बताना हमें होगा कि वीडियो आपको कैसी लगी ठीक है इसके लिए वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं कमेंट करके हमें बता सकते हैं ठीक है और वीडियो यह अच्छी लगी हो और अपने दोस्तों को भी सेयर करना चाह रहे हो ठीक है तो सेयर कर सकते हैं और हम फीड़वैक जरूर दें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है और चुम्बकिये प्रभाव जो है यह काफी इंपोर् देखें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए चलिए स्टार्ट करते हैं कि वीडियो धारा ठीक है इसका चुम्बकिये प्रभाव क्या है इसके लिए हम एक अक्टिविटी करेंगे ठीक है तो वीडियो धार वाही तार ठीक है एक चुम्बक की भात ब्योहर करता है कैसे ब्योहर करता है उसके लिए हम एक्टिविटी के दौरा समझेंगे एक्टिविटी में क्या है कि आप एक प्रतिरोध प्रतिरोधक लेंगे जिसका प्रतिरोध आर है ठीक है और उसमें एक अमीटर लेंगे ठीक है एक कुझी और कुछ कनेक्टिंग वायर क्या लेंगे तार होना चाहिए जो ये मोटा गिरिन तार X और Y सिरे के बीच में जुड़ा हुआ दिख रहा है ठीक है अब एक चीज और आप ध्यान दिजिए कि यह तार यहां से यहां तक कटा हुआ है ऐसा आपको दिख रहा है किंतों यह कटा हुआ नहीं है ठीक है एक प्लेन पेपर है ये तार इस plane paper के perpendicular यानि कि लंबोत रखा हुआ है लगा हुआ है और इस plane पर क्या है कि एक दिख सूचक यानि कि दिशा सूचक यंत्र भी रखा हुआ है तो अगर यहाँ पर चुम्बक उत्पन हो रहा है तो एक चुम्बक के कारण दूसरे चुम्बक भी प्रभावित होते हैं तो यह चुम्बक के प्रभाव पर आधारित यंत्र है दिख सूचक अब हमें क्या करना है कि जैसा परिपत आप देख रहे हैं एक कुझी लगा हुआ है पहले तो य सिरेस एक तार लाएंगे इसमें क्या करेंगे एक कुझी लगाएंगे फिर इस तार को आगे बढ़ाती हुए एक बैटरी जोडएंगे ठीक है धारा मापी के positive सीरे से ये बैटरी के positive terminal को यानि विभा को विभांतर को जोड़ देंगे ठीक है positive terminal battery के इस अमीटर से जोडने के बाद क्या करेंगे इसके negative terminal को प्रतिरोत के एक सीरे से जोड़ेंगे और प्रतिरोत का दूसरा सिरा हम ले आकर y point पर रखेंगे अब x point पर रखेंगे अब x और y point के बीच जो ये आपका धारा वाही तार है उस तार को लगाएंगे कि इस switch को on करेंगे और इस तार में धारा को परवाहित करेंगे धारा परवाहित की दिशा ये arrow दिखाता है ठीक है क्या करेंगे इसमें धारा परवाहित करेंगे और जैसे ही इसमें धारा परवाहित होगी क्या होगा इस चुम्बकिये सुई ठीक है जो दिक सूचक है उसकी सुई में क्या होगा बिच्छेप आएगा क्या आएगा बिच्छेप आएगा ये हमारा प्रैटिकल था और इसी बिच्छेप से हम जान पाएंगे कि यहां से जो धारा बह रही है उस धारा के कारण इस तार में एक चुम्बकत्व का गुण उत्पन हो रहा यानि चुम्बकिये परभाव उत्पन हो रहा है ठीक है इस फिगर के नाम आंकन के लिए आप कह सकते हैं धात के चालक से बिद्धु धारा प्रवाहित करने पर दिक सूचक में बिच्षेव क्या कह सकते हैं कि धात के चालक से बिद्धु धारा प्रवाहित करने पर दिक सूचक में बिच्षेव अब जो ये उपर का परियोग है इस परियोग से हम पाते हैं कि दिक सूचक यानि सूई में क्या होता है बिच्छेप होता है इसका आर्थ है कि ताबे का जो तार है या धातु का जो तार है ठीक है उसमें क्या हुआ है धारा परवाहित करने पर चुम्बक ये परवाव उत्पन हुआ है क्या हुआ है एक चुम्बक की ये परभाव उत्पन हुआ है इस परकार हम कह सकते हैं कि जो हमारा विद्दूत है वो चुम्बक और विद्दूत दोनों से एक दूसरे से संबन्धित हैं हमारे हैंस क्रिस्चियन औरनेश्ट छीख है इन्होंने क्या किया था विद्दु चुम्बकत की खोजकी थी और इसके समझने में एक निर्णायक भोमी का निभाई थी कब किया था 1820 सिस्बी में उन्होंने अकस्मात यह खोजा कि किसी धात के तार में विद्दु धारा परवाहित करने पर पास में रखी दिक सुचे में बिच्छे पुत्पन्नों हुआ यह हो जाता है ठीक है अपने प्रिच्छनों के आधार पर अरनेस्ट ने बताया कि यहां परमाडित किया जा सकता है कि बिद्दु तथा चुम्बकिये चुम्बकत्व ठीक है परस्पर संबंधित परिघटनाय है उनके अनुसंधान ने आगे जाकर नई-नई प्रोद्धक की जैसे की रे आप पर अब आप जान सकते हैं कि इस चुम्बकिये परभाव का क्या क्या उपियोग हो सकता है ठीक है और इसमें हम आगे पढ़ेंगे कि गतिमान चुम्बकों के जो बितुत परभाव हैं या इनकी उतकर्मित शंभावना क्या है उतकर्मित संभावना का मतलब है कि यहाँ पर क्या हुआ है कि आमने एक तार में धारा प्रवाहित किये तो उसमें चुम्बकत्व का गुणाता है यह दि किसी चुम्बक को ठीक है किसी परिपत के चारो तरफ घुमाया जाए यह परिपत से संभद घुमाया जाए तो क्या होगा ठीक है तो यह जो गतिमान चुम्बक है इसका उतकर्मड यह प्रवाव होगा ठीक है और इस अध्या में हम यह भी पढ़ेंगे कि चुम्बक के चेतरों तता इसी परकार के बिद्दु चुम्बक के प्रवाव का अन्य चीजों पर अध्यन करेंगे बिदुत चुम्ब के तरंगों के बारे में जानेंगे और बिदुत मोटर क्या है इसके बारे में भी अध्यन करेंगे जो कि क्या होता है चुम्ब की परभाव पर आधारित होता है इसके साथ बिद्दुत जनित्र, यानि कि बिद्दुत किसे उत्पन होता है, इसके बारे में भी हम जानकारी प्राप्त करेंगे गतिमान चुम्गों के जो बिद्दुतिय परभाव हैं, इसी पर आधारित होता है ये बिद्दुत जनित्र ठीक है आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें लाइक कमेंट करके बताएं अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को भी सेयर करें अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को जरूर दबाया ताकि जितने भी नोटिफिकेशन आते रहें वो आपको लगातार मिलते रहें ताकि आप अपने ग्यान को लगातार बढ़ाते रहें धन्यवाद हेलो, वेलकम, अगर अब तक यूटूब के सबसे नमबर वन चैनल सुभम क्लासेस का आपने क्रैस कोर्स नहीं जोइन किया है थैंको सुभम क्या है